शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल से संलग्नित बीएससी नर्सिंग कॉलेज को जल्द ही स्वतंत्र इमारत मिलने वाली है, क्योंकि इसके लिए राज्य सरकार की हाई पावर कमेटी ने 77 करोड़ रुपए को प्रशासकीय मान्यता दे दी है। बताया जा रहा है कि मौजूदा नर्सिंग कॉलेज परिसर की जगह पर ही नई इमारत बनाई जाएगी।
पिछले दिनों जम्मू की नर्सिंग छात्रा की मौत के बाद एक बार फिर नर्सिंग कॉलेज की स्वतंत्र इमारत का मामला गर्मा गया। घटना के बाद वैद्यकीय शिक्षा विभाग भी हरकत में आई। तीन दिन पहले मुंबई में सरकार के हाई पावर कमेटी की बैठक हुई। इसमें नई इमारत के निर्माण के लिए 77 करोड़ रुपए देने की मंजूरी दी गई। अब प्रशासकीय मंजूरी मिलने से नई इमारत का निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। नर्सिंग हॉस्टल के पास ही खाली जगह है, उसी जगह पर इमारत का निर्माण किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि मेडिकल परिसर में साल 1961 से नर्सिंग पाठ्यक्रम चल रहा है, लेकिन उस वक्त जनरल नर्सिंग है और हुआ करती थी। सरकार ने अपग्रेडेशन के तहत साल 2006 से बीएससी नर्सिंग की शुरुआत की। इस सत्र से एमएससी नर्सिंग भी शुरू हो गई। हालांकि साल 2006 में सरकार द्वारा बीएससी नर्सिंग तो शुरू की गई, लेकिन स्वतंत्र इमारत नहीं बनाई गई। पुरानी इमारत में ही नर्सिंग की पहली बैच की शुरुआत हुई। शुरुआत होने के बाद से ग्राउंड फ्लोर पर कुछ कमरों को तोड़कर क्लासरूम और प्रशासकीय व्यवस्था की गई। अध्यापन के लिए चार कमरे और शिक्षक क्लर्क के लिए दो रूम है। शेष जगह में नर्सिंग के स्टूडेंट्स रहते हैं। आपको बता दें कि देश के चुनिंदा कॉलेजों में शुमार होने के बावजूद भी इस नर्सिंग कॉलेज की स्वतंत्र इमारत नहीं होने से छात्र छात्राओं को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इमारत पुरानी हो गई है, इस वजह से कई जगह क्षतिग्रस्त भी हो गई है। वहीं आसपास गंदगी का भी माहौल रहता है। कॉलेज में देश भर के छात्र दाखिला लेते हैं, फिर भी कॉलेज का ये हाल है। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सान सारी की रिपोर्ट।